तो है गाइज मेरे पास है JBL का C50 SI earphone और में इसका complete review देने वाला हूं इस वीडियो में मैं काफी दिना से इसके यूज कर रहा हूं अभी और मैं अपना experience share करने वाला हूं इसके साथ और यह भी बताने वाला हूं कि last में कि आपको यह वाला earphone लेना चाहिए कि इसके जो competition में करें जो दुसरे earphone से बहु लेना चीए और क्यों लेना चीए और ये क्यों लेना चीए उसब के सब मैं बताने वाला हूं इस वीडियो में तो वीडियो का लाट तक जरूरा दिखना तो यह earphone का बॉक्स ता और और आपको यह दो इयर टिप्स दिखने को मिल जाएंगे मीडियम और स्मॉल साइज के और बाकि यह एक एयर फोन और अच्छा सा एक वारंटी कार्ड भी इसके साथ ही तो इतना है था स्रिफ अंबॉक्सिंग के लिए तो गाइज मैं फिलाल समदर किनारे बैटा हूं और यहां पर इसी एय कि शयर फोन के माइक से वीडियो डिकौर्ड हो रहा है और इसमें बोल रहे है कि आहां कि आपको बाहर के स्वाइद ने शुनाई देंगे हाँ अगर आप music सुनते हो तो आपको बाहर के sound नहीं सुनाई देंगे अगर आप 30-40% के उपर volume लगते हो तो लेकिन नॉर्मली आपको समंधर के sound सुनाई दे रहे कि नहीं समंदर का जो लयर का sound है आपको सुनाई दे रहे कि नहीं जरूर वह को और ये या में चैनि सुनिया est geven अधाश को बीधित को फॉटाबगी तन की यहें अतने मल रहा है और विए अहज़ा चैनि को की आता है है अंदर में आवाज तो से दोनों का सेमी रहेगा सब का सेमी रहेगा जाए कलर जो भी हो इसलिए मैं रेड़ वाला ही मंगा लिया तो यह मेरे पास एयरफोन है यह वाला जो एयरफोन है उसका जो बिल्ड कॉलिटी है वह मैं बिल्कुल भी ठीक नहीं है अगर आप रफली करते हो तो इसको मत ही लेना कि वाय का क्वालिटी हो नॉर्मल किसी एयरफोन में जो आपको मिलेगा लोकल दुकान में उसके जीशा ही है और कभी भी ठूट सकता है खराब हो सकता है बेसिकली अब जो बार बार ऐसा फोल्ड करके रखोगे तो खराब हो जाएगा इसमें ज जो यहां से तूटने का चांसे रहेगा बाद में या अगर आप अच्छे से यूज नहीं करोगे तो इसका जो बाकि इधर जो प्लास्टिक यूज किया गया हो सब बाकि ठीक है कान में भी परफेक्ट फीट हो जाता है अगर फिट नहीं होगा तो यह आप चेंज कर सकते ह है इस बटन से आप प्ले पाउज कंट्रूल कर पाओगे और बाकि आप फोन स trends रगाल ऑच पाओगे ऑपन कर पाओगे कट कर पाओगे और इसके फिर नीचे आते तो यह कि इस टोपर है जिसे कि आप आपने चारब से एकज़स्ट the और फिर उसके नीचे आते तो कुछ नहीं है फिर लास्ट में यह गोल्ड प्लेटेड जैक है और यहां पर इसमें वाइड रेडशेड और बागी इस चाइने में भी लिखा हुआ है चैनीज नहीं आता भई बाकि यहीं था एक पूरा एयरफोन अब मैं आपने आपना आपना एक्सपिरेंस करूंगा तो मैंने इसको और क्लासे और कैजूल म्यूजिक सुनने के लिए लिया है तो जो परपस से मैंने लिया था वह परपस को सैटिस्फाय करता है जैस्टिफाय म्यूजिक काफी बैलेंस्ट है काफी सही आवाज आता है इसमें 9mm का ड्राइवर है तो काफी एक सही आवाज देता है यह कोई सुनिए 80% की उपर अगर आप वॉल्यूम करते हो तो वॉल्यूम थोड़ा सा लिक करने लागेगा थोड़ा आप म्यूजिक सुन रहे हो आज सुनाई देने लगेगा और 100% पर तो आप इसको यूजी नहीं कर सकते बहुत ज्यादा आवाज करता है और आज वाले को भी सुनाई देने लगेगा और अगर मैं लैप्टॉप में यूज करता हो इसको तो मेरे को वॉल्यूम 8-9 पर रखना पड़ता है 8-10 में रखना आपको कमफर्टेवल ने लगा ज्यादा क्या कि इसका वॉल्यूम बोज अच्छा लगा मेरे को बाकि अगर आप इसको नहीं लेकर आप दूसरा भी लेना चाहते हो तो उसका option है कि मतलब अगर आप ब्रेड़ के साथ लेना चाहते हो जो कि आपको डियूरेबल होगा और प्रोवाइड करें तो उसके लिए दो तीन option है आपके पास जानी कि अगर आप ब्रैंड के तरफ आसपास मिल जाता है अगर आप ब्रैंड के तरफ जाना चाहोगे जिसे जीविल अगर आप लेना चाहते हो कोई दिक्कत वाली बात ने कोई इसू नहीं है इसके साथ अगर अगर आपको विल्ड कॉलिटी अच्छा चीए तो आपको दूसरा देखना चीए और आपको म्यूजी का कॉलिटी अच्छा चीए आपको ब्रैंड में जाना है जेविल जिसे ब्रैंड का अगर लेना आपको तो आप यह बिल्कुल भी कंसिडर कर सकते हो कि C50, C150, C100, C200, C यह सब जितना भी इसका जेविल का मॉडल है वह सबके सब सेम तू सेम है कोई उसमें कोई भी फर्क नहीं कोई भी डिफरेंस नहीं है इवन ऑडियो क्वालिटी बीवें सबका सेम ही आता है तो 150 लो या 200 लो या 100 लो C सीरीज के जेविल के एक ही बात है तो I hope कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा और वीडियो पसंद आया तो लाइक करो चैनल को सब्सक्राइब करो में मिलता आप लोग से किसी ऐसे अमेजिंग वीडियो के चाहत थैंक यू फू वाचिंग दे वीडियो